आज हम लोग बात करेंगे Event Loop की, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है JavaScript के अंदर, और हम सभी को, सारे JavaScript डेवलपर्स को ये आना चाहिए कि कैसे काम करता है JavaScript का Event Loop और क्या पर्पस होता है उसका। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, Event Loop की बात करेंगे। Let's get started. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Event Loop किस चिड़िया का नाम है और Event Loop क्यों आप लोगों को जो है वो सीखना चाहिए। तो जो Event Loop है वो JavaScript अंडर the hood कैसे काम करती है उसका एक पार्ट है, और फास्ट लैंग्वेज जो कि JavaScript है उसका एक छोटा सा हिस्सा Event Loop है। और क्यों मैंने सिर्फ Event Loop को पकड़ के आपको समझाना सही समझा, उसका रीज़न आप लोग को बताता हूँ। देखो, Event Loop अगर आप लोग समझते हो ना सही से, तो आप लोग JavaScript को समझ पाओगे कि कौन सी चीज़ पहले एग्जीक्यूट होगी, कौन सी बाद में एग्जीक्यूट होगी। लोगों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है। तो चलो यार आगे बढ़ते हैं। एक बात आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि वैसे अगर आप इन चीज़ों को समझोगे ना तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा बोरिंग लगेगा, लेकिन इस वीडियो में इतना ज़्यादा आसान बना दूँगा ना चीज़ों को मैं कि आप लोग भी कहोगे कि यार हैरी भाई मज़ा ही आ गया। तो हम लोग पहले देखेंगे JavaScript क्या है। अब आप कहोगे यार पता है क्या है, नहीं, मैं एक अलग डेफिनेशन की बात कर रहा हूँ। क्या JavaScript है, क्या JavaScript का अस्तित्व है, कॉल स्टैक क्या होती है, फिर एसिंक्रोनस कॉलबैक क्या होती है, टास्क क्यू क्या होती है, Event Loop क्या है, ये सब हम लोग समझेंगे, ठीक है। और बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, चिंता तो कर ही मत लेना गलती से भी, ठीक है। तो सबसे पहले, और मैं बहुत जल्दी आप लोगों को बताऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। सबसे पहले JavaScript क्या है, ठीक है। JavaScript एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, हम सब जानते हैं JavaScript क्या है, ठीक है। लेकिन JavaScript एक single threaded non blocking asynchronous concurrent language है, ठीक है। सिंगल थ्रेडेड का क्या मतलब है कि JavaScript एज अ लैंग्वेज सिर्फ one thing at a time कर सकती है। लेकिन आप लोग कहोगे यार कई चीज़ें मैंने पैरेलली होते हुए देखी हैं JavaScript में, सब बताऊंगा। नॉन ब्लॉकिंग होती है, यानी कि ब्लॉक नहीं करती है JavaScript। JavaScript blocking का यहाँ पर मतलब ये होता है कि एक चीज़ के एग्जीक्यूट होने के लिए उससे पहले सारी चीज़ें पूरी पूर्ण रूप से एग्जीक्यूट हो जाए। जैसे कि JavaScript में आपने देखा होगा कि सेट टाइम आउट आपने रन कर दिया तो उसके नीचे वाली चीज़ भी रन हो जाती है क्योंकि वो नॉन ब्लॉकिंग है, ठीक है। एसिंक्रोनस का क्या मतलब होता है कि यार एक साथ बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। It has a call stack, एक कॉल स्टैक होता है, Event Loop होता है, कॉल बैक क्यू होता है, और कुछ ए पी आईज़ होती हैं। जैसे कि सेट टाइम आउट की अगर हम लोग बात करें तो वो एक वेब ए पी आई होती है, और फेच की अगर हम लोग एक बात करें तो वो एक ए पी आई होती है। अब वी एट JavaScript का रन टाइम होता है जो कि क्रोम ब्राउज़र में यूज़ होता है, जो कि क्रोम ब्राउज़र को पावर करता है, और उसमें एक कॉल स्टैक होती है, एक हीप होती है। लेकिन अगर मैं आप लोगों को एक बढ़िया सा फैक्ट बताऊं, वो ये है कि DOM set time out X M L H T T P V eight के सोर्स कोड में एग्जिस्ट नहीं करते हैं। अगर आप लिटरली we eight का सोर्स कोड उठाओगे और ये चीज़ें उसमें खोजोगे तो आपको नहीं मिलेंगी, ठीक है। हीप क्या है, स्टैक क्या है? हीप मेमोरी एलोकेशन के लिए यूज़ होता है, और स्टैक जो होता है वो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट को होल्ड करता है। मतलब ये हुआ कि कभी भी मेमोरी की ज़रूरत है वो हीप में एलोकेट की जा सकती है, और स्टैक जो होता है वो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट को होल्ड करता है, यानी कि एक फंक्शन है अगर वो रन हो रहा है, जैसे ही वो एग्जीक्यूट हो जाएगा उसके अंदर के सारे वेरिएबल्स वगैरह सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ठीक है।
तो ये व्हाट इज़ JavaScript हो गई। अब यहाँ पर आप देखो कॉल स्टैक क्या होता है। अगर मान लो मेरे पास एक फंक्शन है ग्रीटिंग से हाई और मुझे ग्रीटिंग को इन्वोक करना है तो ग्रीटिंग कॉल स्टैक के अंदर जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्योंकि ग्रीटिंग के अंदर से हाई कॉल हो रहा है तो से हाई कॉल स्टैक के अंदर जाएगा, ग्रीटिंग अभी भी चल रहा है, ठीक है। फिर से हाई रिटर्न कर देगा हाई और रिटर्न हो जाएगा, से हाई का सारा का सारा एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट अपना डिस्ट्रॉय हो जाएगा और क्या होगा, से हाई को फिर बाहर निकाल दिया जाएगा, ठीक है। ग्रीटिंग अभी भी चल रहा है। एंड फाइनली से आई का जो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है उसके अंदर के सारे वेरिएबल्स जो भी कुछ बने थे से आई के अंदर वो सब डिस्ट्रॉय कर दिए जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। और फाइनली ग्रीटिंग को भी बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है कॉल स्टैक काम करती है हमारी JavaScript में। अब देखते हैं एसिंक्रोनस कॉलबैक्स क्या होती हैं। Sometimes JavaScript code can take a lot of time, बहुत सारा टाइम ले सकती है। जैसे कि मैंने फॉर लूप के अंदर बहुत सारी चीज़ें करना शुरू कर दी तो वो ब्लॉकिंग JavaScript कोड बन सकता है और पेज रेंडर को डिले कर सकता है, ब्लॉक कर सकता है कुछ समय के लिए। इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए JavaScript के अंदर एसिंक्रोनस कॉलबैक्स होती हैं जो कि JavaScript को एक नॉन ब्लॉकिंग बिहेवियर देती हैं। एसिंक्रोनस कॉलबैक्स का मतलब ये होता है कि ठीक है यार, जब ये हो जाएगा तो ये फंक्शन रन कर दिया जाएगा, आप आगे बढ़ो। जैसे कि मान लो मैं एक साइड टाइम आउट की बात करूँ कि भाई जब तीन सेकंड हो जाएंगे तो ये चल जाएगा, आप आगे जो नीचे कोड लिखा हुआ है उसको एग्जीक्यूट करो। ये हमारी एसिंक्रोनस कॉलबैक्स करती हैं। सेट टाइम आउट एक कॉल बैक लेता है, यानी कि जब भी तीन सेकंड हो जाएंगे, दस सेकंड हो जाएंगे, जितना भी टाइम आपने स्पेसिफाई किया है तो वो फंक्शन जो है वो रन हो जाएगा, ठीक है। JavaScript run time can do one thing at a time, सिर्फ एक चीज़ कर सकती है at a time, JavaScript as a run time, ठीक है। लेकिन JavaScript सिर्फ लकीली रन टाइम नहीं होता है, fortunately JavaScript is the JavaScript run time plus कुछ वेब एपीआईज, ठीक है। अब ये सारी की सारी जो वेब एपीआईज हैं इनमें आती है सेट टाइम आउट, इनमें आती है फेच, और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि JavaScript के साथ शिप होती हैं वो सब वेब एपीआईज में आती हैं। JavaScript जो लैंग्वेज है वो सिर्फ एक चीज़ कर सकती है एट अ टाइम, ठीक है। ब्राउज़र हमको बहुत सारी अलग अलग चीज़ें देता है, जैसे कि डॉम होती है वो देता है document object model H T M L के साथ काम करने के लिए, और विंडो ऑब्जेक्ट देता है। ये सारी चीज़ें जो है JavaScript रन टाइम में नहीं होती हैं, ठीक है। नोड जे एस के अंदर ये सारी चीज़ें as C plus plus A P Is उपलब्ध होती हैं, जो भी एडिशनल रन टाइम के अलावा चीज़ें होती हैं वो। तो एसिंक्रोनस कॉलबैक से हम क्या करते हैं, नॉन ब्लॉकिंग बिहेवियर JavaScript के अंदर देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टास्क क्यू क्या होती है। JavaScript जैसे कि हमें बताया कि सिर्फ एक चीज़ कर सकता है एट अ टाइम, जो बाकी चीज़ें होती हैं वो टास्क क्यू में क्यूड हो जाती हैं, वेटिंग टू बी एग्जीक्यूटेड। ये चीज़ मैं अभी आपको डेमो के साथ दिखाऊंगा। जब हम सेट टाइम आउट को कॉल करते हैं तो web A P I will run a timer and push the function provided to set time out to the task queue once the timer ends. जब भी हमने कहा कि भाई फंक वन को कॉल कर दो लेट अस से पाँच सेकेंड के बाद, तो क्या होगा, जो फंक वन है वो टास्क क्यू में ऐड कर दिया जाएगा पाँच सेकेंड के बाद, ठीक है। और फाइनली वो वहाँ पर वेट करेगा एग्जीक्यूट होने के लिए। अब जब मैं कह रहा हूँ वेट करेगा एग्जीक्यूट होने के लिए, ऐसा नहीं है कि वो दस सेकंड के लिए, बीस सेकंड के लिए, वो बहुत ही फ्रैक्शन ऑफ सेकंड भी हो सकता है। वेट का मतलब कंप्यूटर की भाषा में बहुत कम टाइम होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Event Loop क्या होता है। JavaScript has a run time model based on an event loop which is responsible for executing the code, collecting and processing events and executing क्यूड सब टास्क, ठीक है। अब देखो इतने सारे सब टास्क हम अगर क्यू कर देंगे तो फाइनली क्या होगा कि इवेंट लूप उनको एक एक करके JavaScript की कॉल स्टैक में डालता जाएगा, डालता जाएगा, डालता जाएगा, ठीक है। जो कॉल स्टैक है उसके अंदर डालता जाएगा। The event loop pushes the task from task queue to the call stack, ठीक है। जो इवेंट लूप है वो क्या करेगा, टास्क क्यू से उठाएगा, टास्क को और कॉल स्टैक में डाल देगा, जहां एक एक करके वो एग्जीक्यूट होती जाएंगी। जब हम कहते हैं set time out func one zero, अब यहाँ पर ये एक स्पेशल केस है सेट टाइम आउट का। मैंने आपको सेट टाइम आउट अगर हम किसी टाइम के साथ रन करते हैं तो बता दिया, जीरो के साथ रन करते हैं तब क्या होता है ये बता रहा हूँ। जीरो के साथ जब भी हमने सेट टाइम आउट को रन किया तो क्या होगा, ये हम डेफर कर सकते हैं एक फंक्शन को अनटिल जितने भी अभी तक के टास्क हैं वो कंप्लीट ना हो गए हों, ठीक है। अब आपको समझ में अगर नहीं आ रहा है तो मैं अभी डेमो दिखाऊंगा, आप टेंशन मत लेना, ठीक है। सब चीज़ें समझ में आएंगी और ये स्लाइड भी मैं आप लोगों को दे दूंगा। जब तक सारी की सारी चीज़ें फिनिश नहीं हो गई हैं तब तक जो है डेफर कर दिया जाए उस चीज़ को, तब तक उसका, उसको टाल दिया जाए, ठीक है। अब ये एक वेबसाइट है जो कि मैंने आप लोगों को स्लाइड में भी प्रोवाइड कर रखा है लिंक, ये आपको इवेंट लूप बहुत अच्छी तरह से समझाता है। तो अभी हम यहाँ क्या करेंगे, कोड एग्जाम्पल देखेंगे। तो यहाँ पर देखो आप लोग की कोड लिखा हुआ है जिसमें क्या हो रहा है कि एक बटन पर अगर क्लिक किया जाएगा तो एक सेट टाइम आउट को फायर किया जा रहा है और यू क्लिक द बटन को कंसोल पर लॉक किया जा रहा है। अब यहाँ पर आप लोग देखो, फिर उसके बाद कंसोल डॉट लॉग हाई लिख कर आ रहा है और फिर इसके बाद एक और सेट टाइम आउट को रन किया जा रहा है जो कि पाँच सेकंड के बाद रन होगा, ये दो सेकंड के बाद रन होगा, ये पाँच सेकंड के बाद रन होगा और इसके बाद वेलकम टू लॉप ये यहाँ पर कंसोल लॉग किया जा रहा है। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा, तो सबसे पहले तो क्या होगा कि जैसे ही किसी ने बटन पर क्लिक किया तब क्या होगा कि ये सेट टाइम आउट जो है वो चल पड़ेगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि किसी ने किया नहीं है अभी, मतलब जो यूज़र होगा वो ऐसे थोड़ी ना क्लिक कर पाएगा इससे पहले, तो ये JavaScript चल पड़ेगी उससे पहले, जिससे पहले कि यूज़र क्लिक करेगा किसी बटन पर। तो सबसे पहले आप लोगों को कंसोल डॉट लॉग हाई देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद ये वाला जो सेट टाइम आउट है वो एग्जीक्यूट होगा और जैसे ही सेट टाइम आउट दिखेगा कॉल स्टैक के अंदर, ये वेब एपीआई पे चला जाएगा। यानी कि इसमें दो फंक्शंस हैं, एक तो सेट टाइम आउट अपने आप में एक फंक्शन है और सेट टाइम आउट को जो दिया जा रहा है एक फंक्शन वो है जो कि रन करना है पाँच सेकंड के बाद, ठीक है। तो जो सेट टाइम आउट का एग्जीक्यूशन है वो कुछ इस प्रकार से होता है कि इसके अंदर का जो फंक्शन है और टाइमर है वो यहाँ पर वेब एपीआई को पकड़ा दिया जाता है और वेब एपीआई से कहा जाता है कि भाई पाँच सेकंड के बाद इसको कॉल बैक क्यू में डाल देना, ठीक है, हमारी जो टास्क क्यू है उसमें डाल देना। और इवेंट लूप क्या करेगा, Time to time call back queue में से एक एक करके टास्क उठा के कॉल स्टैक में डालता रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमें हाई देखने को मिलेगा, फिर इसके बाद ये एग्जीक्यूट तुरंत हो जाएगा और पाँच सेकंड के लिए वेट करेगा। यहाँ पर वेब एपीआई जो है उसको पाँच सेकंड के बाद यहाँ पुश करेंगी, लेकिन उससे भी पहले ये पुश हो जाएगा हमारा welcome to lop call stack में, तो हमें वेलकम टू लॉप देखने को मिलेगा। फिर पाँच सेकेंड के बाद हम लोग को यहाँ पर क्लिक द बटन जो है ये देखने को मिलेगा, क्योंकि पाँच सेकंड के बाद इस फंक्शन को रन करना है। तो मैं यहाँ पर सेव एंड रन करूँगा तो देखो सबसे पहले ये गया कॉल स्टैक में, फिर ये गया कॉल स्टैक में, फिर ये देखो आप लोग कुछ इस तरह से ये टाइम आउट जैसे ही हो जाएगा पाँच सेकंड, ये यहाँ कॉल बैक क्यू में आएगा एंड फाइनली इवेंट लूप इसको यहाँ पुश कर देगा और जो है यहाँ पर टाइम आउट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा क्लिक द बटन जो है वो आपको देखने को मिला, ठीक है। तो ये है हमारी इवेंट लूप JavaScript में। Now there is a lot of other stuff जो कि होता है बिहाइंड द सीन्स जब JavaScript एग्जीक्यूट करती है, but this is the bare minimum जो कि हम सबको आना चाहिए। तो ये होता है इवेंट लूप। बहुत ज़्यादा कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत लंबी चौड़ी कहानी मैं नहीं सुनाना चाहता था आपको, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। ऊपर से नीचे जब कोड एग्जीक्यूट होता है तो वो कॉल स्टैक में एक एक करके सब कुछ डालता चला जाता है, डालता चला जाता है। जैसे ही सेट टाइम आउट टाइप की कोई चीज़ मिलती है या फेच एपीआई मिलती है जो कि नेटवर्क को जो है नेटवर्क से कुछ डेटा लेगी, वो भी वेब एपीआई है, तो वो भी वेब एपीआई जो है उसको नेटवर्क से जब तक डेटा नहीं आ रहा है तब तक वेट करती रहती है वेब एपीआई, और कॉल बैक क्यू में डाल देगी फंक्शन जो भी चलाना है उसको, ठीक है। और इवेंट लूप क्या करेगा, एक एक करके कॉल स्टैक में कॉल बैक क्यू से उठाता रहेगा चीज़ों को, टास्क क्यू से उठाता रहेगा एक एक करके और कॉल स्टैक में डालता रहेगा जहाँ पर वो एग्जीक्यूट हो सकती है। I hope कि आप लोग को इवेंट लूप समझ में आ गया, और अगर आप लोग को समझ में आ गया तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। ये जो कोड है अगर आप लोग को इसको चलाकर यहाँ पर देखना है तो सेम आउटपुट आएगा नोड जेएस के अंदर भी। आप देखो यहाँ पर डॉलर इज़ नॉट डिफाइंड मुझे बताया जा रहा है क्योंकि ये जे क्वेरी है। तो मैं एक काम करता हूँ, document dot get element by id button, sorry document dot add event listener, और यहाँ पर मैं क्लिक क्लिक को लूँगा और मैं इनफैक्ट इसको ऐसे करूँगा button dot add event listener click. In fact ये क्योंकि मैंने नोड जेएस प्रोजेक्ट बना रखा है तो मैं सिंपली इसको क्या करूँगा ना कि डायरेक्टली इसको एग्जीक्यूट ही कर देता हूँ यार, ठीक है, ताकि मुझे एरर ना देखने को मिले। तो सबसे पहले तो यहाँ पर दो सेकंड के बाद एक फंक्शन को रन किया जाएगा, फिर ये पाँच सेकंड के लिए डेफर हो जाएगा। तो हमें हाई और वेलकम टू लूप सबसे पहले देखने को मिल रहा है क्योंकि ये और ये तो रन हो जाएंगे, ये और ये वेब एपीआई से टहलते हुए आएंगे फिर रन होंगे, ठीक है, समझ गए आप लोग। ये दोनों जो फंक्शंस हैं ये पहले यहाँ जाएंगे, वेट करेंगे अपने अपने टाइमर के लिए, फिर कॉल बैक क्यू में क्यू होंगे, फिर इवेंट लूप इनको कॉल स्टैक में पुश करेगा एंड देन फाइनली एग्जीक्यूट होंगे, ठीक है। आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई। अगर आपने JavaScript की जो Playlist है वो एग्जीक्यूट नहीं करी है, एग्जीक्यूट नहीं यार, आपने JavaScript की Playlist अगर एक्सेस नहीं करी है, एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट दिमाग में चल रहा था, तो ज़रूर एग्जीक्यूट करना JavaScript की Playlist को और एग्जीक्यूट करना अपने दिमाग में, सीखना सब कुछ और सारे के सारी एक्सरसाइजेस और प्रोजेक्ट्स जो कि आने वाले हैं उनको भी बनाना। अगर आपने अभी तक इस कोर्स को रिव्यू नहीं किया तो एक बड़ी रिक्वेस्ट है मेरी, पहले वीडियो पर जाकर आप एक रिव्यू कमेंट अपना लिख दीजिए। ये मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आप लोगों से, क्योंकि आप ऐसे लोग हैं जो कि नीचे के वीडियोस देख रहे हैं, ऊपर से देखते हुए आ रहे हैं, तो आपसे अच्छा इस कोर्स को कोई रिव्यू नहीं कर सकता। मैं चाहता हूँ नए स्टूडेंट्स की हेल्प करें आप लोग रिव्यू करके, ये बताकर कि नोट्स कैसे हैं, ये कोर्स कैसा है, कितना समझ में आया, सब कुछ आप बताइए।
मैं कुछ भी आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अच्छा ही देना रिव्यू, मैं मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कह रहा हूँ। मैं तो कह रहा हूँ बस आप रिव्यू कर दो यार, इसको दूसरों के लिए लिख दो फर्स्ट वीडियो में कि कैसा कोर्स है ये, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये जानना होता है कि यार क्या ये अच्छे से समझाएंगे, क्या ये नोट्स हैं वो अच्छे होंगे, क्या ये कंप्लीट होगा, क्या इसमें एक्सरसाइज प्रैक्टिस सेट, मतलब समझ लो आप लोगों को सारी चीज़ें आप लोग बताओ। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.